कठुआ गैंग रेप केस पर महबूबा मुफ्ती, अमिताभ बच्चन और आलिया भट्ट ने कहा। कठुआ गैंग रेप केस पर जम्मू कश्मीर की सीएम महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि घटना को सांप्रदायिक रंग दिया जा रहा है। उन्होंने कहा, हमारी एक बेटी के साथ गलत हुआ। बिना किसी राजनीति के सरकार उस लड़की को न्याय दिलाने के लिए प्रयास कर रही है। महबूबा ने कहा, मैं कश्मीर के लोगों की प्रशंसा करती हूं, जिन्होंने सांप्रदायिकता फैलाने वालों की चाल को नाकाम किया है। पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए सामने आए हैं। महानायक अमिताभ बच्चन ने कठुआ गैंग रेप मामले पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा, इस विषय में चर्चा करने से भी मुझे घिन आ रही है। यह सवाल ना पूछो। इस बारे में बात करना भयावह है। उन्होंने यह बातें अपनी आगामी फिल्म 102 नॉट आउट के गाने के लॉन्च के मौके पर कही। गौरतलब है कि अमिताभ बच्चन पीएम नरेंद्र मोदी की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के ब्रांड एम्बेसडर हैं। वहीं अभिनेत्री आलिया भट्ट कठुआ गैंग रेप की घटना से बहुत दुखी है। उन्होंने कहा, मैं कई दिनों से इस मामले के बारे में पढ़ रही हूँ, लेकिन मैंने पिछले दो दिनों से इसकी कोई नई जानकारी नहीं ली, क्योंकि अगर मैं इसे और पढ़ लूंगी तो यह मुझे और ज्यादा दुखी, नाराज और गुस्सा दिलाएगी। मैं दिल से आशा करती हूँ कि न्याय होना चाहिए। हमें वास्तव में बाहर निकलना चाहिए और इसकी निंदा करनी चाहिए ताकि ऐसा बार-बार ना हो और किसी और के साथ भी ना हो। वही खबर है कि जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले के एसएसपी सुलेमान चौधरी का ट्रांसफर कर दिया गया है। उनकी जगह अब कुलगाम के एसएसपी श्रीधर पाटिल को कठुआ का नया एसएसपी बनाया गया है। हालांकि सुलेमान का ट्रांसफर क्यों किया गया यह अभी स्पष्ट नहीं है, लेकिन ट्रांसफर की खबर के बाद से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। खबर है कि बीजेपी की जम्मू कश्मीर इकाई की वेबसाइट आज कुछ समय के लिए कथित तौर पर हैक कर ली गई। हैकर ने खुद को तीन कैरेट साइबर वायरस बताया है और कठुआ मामले में बलात्कारियों को फांसी देने की मांग रखी है। हैकरों ने एक संदेश पोस्ट करके कठुआ की पीड़ित बच्ची के लिए न्याय की मांग की है। हैकरों ने कहा कि मानवता से बढ़कर कुछ भी नहीं होना चाहिए। हालांकि वेबसाइट को कुछ समय बाद बहाल कर दिया गया। गौरतलब है कि बीते दिनों जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में आठ साल की बच्ची का गैंगरेप कर इसकी निर्मम हत्या कर दी गई थी। दोस्तों, इस पर अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ ही इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।